कि आप सब कस्वागत है मारे चारू किस तरह से बनाए जाता है वा अज मैं अपके सब रेसिपी से चलिए आज पताती हो आपको कैसे चारू किया क्या रेषिप लगते हैं आईये सबसे पहले हमने इमली ले लिया है इमली हम थोड़े कॉंटिटी मिलेंगे क्योंकि यह टमाटर का रसम है रसम जो होता है बहुत ही टाइप के होते है अज मैं आपके साथ शेड करेंगे टमाटर का रसम तो इसलिए हम टमाटर डाल रहे हैं इसलिए हम इमली कम लेंगे और सा पॉडर भी रसम पॉडर का जो रेसिपी है मैं आपके साथ बाद में शेर करूंगे हम थोड़ा सा जीरा मिक्सी जार में डाल देंगे थोड़ा सा हरा मिर्च्छा लसुन अधरक जितना हमने काटा है अधरक पूरा डाल देंगे और इसे हम चाय तो कूट सकते हैं ने तो मिक् पॉड़ी हो गया है मिक्सी मैंने ज्यादा पेस्ट नहीं किया है उसे दरदरा पीसा है तो अब हम टमाटर काट लेगे हैं छोटा-छोटा रसम जो है नॉन्वेज के साथ हमारे सौथ इंडिया में बहुत ही पसंद किया जाता है अगर नॉन्वेज रहे तो हम ज्यादा रसम ही पिरुफर करते हैं दाल से पहले तो टमाटर मेरा कडिया है अब हम एक पैन में ठालेते हैं और इसे गरम कर लेते हैं हमारा पैन गरम हो गया था अब हम उसमें थोड़ा सा ऑईल डाल दिये हैं ऑईल थोड़ा गरम हो जाए तो हम उसमें फिर से थोड़ा जीरा सर्सो अभी जीरा और सर्सो डाल दिया अब करी पता डाल दिया है और चार्सो मैंने तुखा मिट्टा लिया है उसे भी डाल देंगे और पीजो मैंने आधा लेशन प्रक्षटे रखा था वह भी डाल देंगे अब इसे थोड़ा फ्राई होने दिते हैं जो हमने छोक लगाया था वह फ्राई हो चुका है अब हम इसमें अरा मिश्या और टमाटर भी डाल देंगे और इसे अच्छे तर कमाटर को गलने के लिए रख देंगे तो हमारा जो कमाटर वह फ्राई हो रहा है इसे हम पूरी अच्छे तरीकी तर गलने देंगे हमारा टमाटर जो है थोड़ा गल चुका है अब हमने जो यह मिक्सी करके रखा था उसे उस मसाले को भी डाल देंगे हमने जो मिक्सी करके रखा था अध्रक लक्षून और थोड़ा जेरा हरा मिस्टर कपेज मैंने उसे भी डाल दिया है अब इसे थोड़े दिर और फ्राई करके तब तक हमने जो यह इमली को बिंगो के रखा था इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं अगर आपको खटा चाहिए तो आप और इसे इमली को मैश करके डाल सकते हैं यह तो इसे रख दिया सकते हैं मैंने इमली को अच्छे से यह करके डाल दी है अब मैं इसमें और पानी अड़ करेंगे आपको जेतना क्वान्कितिव में रसम चाहिए आप उतना पानी डाल सकते हैं मिक्स में नमक डाल देंगे नमक स्वादने साल थोड़ा सा रसम पाउडर थोड़ा गरम मसाला पाउडर और हल्दी भी हम धनिया पत्त भी अभी थोड़ा एड़ करतेंगे तक यह जब बॉइल होगा तो धनिया पत्त का फ्लेवर भी इसमें मिक्स होगा और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है और अब हम इसे एकदम सिम में रखके बॉइल होने देंगे हाई में रखने से इसका टेस्ट खराब होता है तो इसलिए हम इसमें सिम में रखके अभी इसे बॉइल होने देंगे मैंने यहां चारू को जो है अभी कवर करके रख दिया है अब हम इसे 10-15 मिनिट लो फिल्म में बॉइल होने देते हैं इसे हाई में बॉइल करने से इसका टेस्ट बहुत कराब हो जाता है इसलिए इसे लो फिल्म में ही बॉइल करना चाहिए इस देखिए 10-15 मिनिट हो गया है अब हमारा शारू वीजी है अच्छे से बॉइल हो गया अब हम क्यास बंद कर देते हैं लो फिल्म में इसे बॉइल करने से इसका कलर जो है बहुत ही अच्छा आता है तो यह हमारा रसम जो है बनके त्यार हो गया है अब मैं इसे सर्फ कर देती हूँ अब देखिए इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है हमारा रसम जो है बनके त्यार हो गया है कि गर्मी के दिनों में जब कुछ खाने का दिल ले करता है तो इसे आप बना के टेस्ट करके जरूर देखिए इसका टेस्ट जो है मूंकों भी बहुत अच्छा लगता है और डाइशेट के लिए अच्छा है तो आप यह रसिपी ज मामें भाइ